Hello everyone, my name is Anuj Kumar. Welcome to my YouTube channel Instructor Anuj Gymnast Physical Education and Sports. आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ एथलेटिक्स। एथलेटिक्स में डिस्कस करूँगा track and field. Track and field से जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सारे क्वेश्चन बेसिक क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। B P E, B P Ed and M P Ed के entrance exam में क्वेश्चन आने वाले हैं। चलते हैं और बात करते हैं। जैसे कि आपके सामने एथलेटिक्स, एथलेटिक्स, एथलेटिक्स को हम डिवाइड करते हैं दो ग्रुप में। पहला है track events, दूसरा है field events. इस इवेंट्स में डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक और क्वेश्चन बताता हूँ। क्वेश्चन पूछा जाता है एथलेटिक्स जो वर्ड है वो किस भाषा से मिलकर बना है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा एथलॉन। एथलॉन एक यूनानी भाषा का शब्द है और यूनानी भाषा से जो एथलॉन है, एथलॉन से बना है एथलेटिक्स। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है mother of games. Mother of games किसको बोला जाता है? वो है एथलेटिक्स। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। अब हम बात करेंगे track & field events पर। सबसे पहले एथलेटिक्स को मैंने दो ग्रुप में डिवाइड किया, एक है track events, दूसरा है field events. अब track events में कौन-कौन से इवेंट्स आते हैं मैं उन पर डिस्कस करने वाला हूं। track events का मतलब होता है रन्स इवेंट्स, मीन्स रनिंग वाले इवेंट्स जिनमें लोग दौड़ते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं स्प्रिंट्स। स्प्रिंट्स का मतलब होता है शॉर्ट डिस्टेंस वाली रनिंग, 100 मीटर, 400 मीटर, ये स्प्रिंट्स के अंदर आती हैं। Next question middle distance running. Middle distance running का मतलब होता है 800 मीटर, 1500 मीटर, ये मिडिल डिस्टेंस रनिंग। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा 800 मीटर जो है स्प्रिंट के अंदर आता है या मिडिल डिस्टेंस रनिंग के अंदर आता है, इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा। 400 मीटर जो है स्प्रिंट्स के अंदर आता है या मिडिल डिस्टेंस रनिंग के अंदर आता है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम बनेंगे।
Next question, long distance running. Long distance running का मतलब होता है पाँच किलोमीटर, दस किलोमीटर, मैराथन, ये लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग है। एक और क्वेश्चन बनता है कि सबसे हाईएस्ट लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग कौन सी है? आप सब लोग जानते हैं मैराथन। मैराथन की दूरी कितनी होती है? बयालीस पॉइंट एक सौ पचानवे किलोमीटर, ये मैराथन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रिले रेस। रिले क्या होता है? रिले भी शॉर्ट डिस्टेंस रनिंग में आती है, जैसे कि four into hundred metre running, four into four hundred metre running, ये रिले रेस के अंतर्गत आती है। Next question hurdle. हडल्स क्या होते हैं? हडल्स का मतलब होता है बाधा, जिसमें दौड़ने में बाधा उत्पन्न होती हो। हडल्स की अगर हम बात करते हैं, वन टेन, वन हंड्रेड टेन जो मीटर हडल जो रेस होती है वो मेंस कैटेगरी के लिए होती है और इसमें टेन हडल्स का यूज किया जाता है। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि 110 मीटर की जो रेस होती है हडल्स में, वो कौन सा ग्रुप दौड़ता है, महिला ग्रुप या पुरुष ग्रुप, इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाएगा। कितनी हडल्स होती हैं? टेन हडल्स होती हैं। ये ट्रैक इवेंट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले हैं field events. Field events का मतलब होता है जिसमें जंप्स इवेंट्स आते हों और थ्रोइंग इवेंट्स आते हों। अब जंप्स इवेंट्स और थ्रोइंग इवेंट्स कौन-कौन से हैं, चलते हैं बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रॉड जंप। ब्रॉड जंप का मतलब होता है एक स्टैंडिंग पोजीशन पर खड़ा होकर कूद जाना। यह क्वेश्चन बनता है। ब्रॉड जंप के मेजरमेंट की अगर हम बात करते हैं तो मेजरमेंट होता है nine into two point seven five से लेके तीन मीटर इसका मेजरमेंट होता है। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ट्रिपल जंप। ट्रिपल जंप का मेजरमेंट पूछता है nine into two point seven five से लेके तीन मीटर के मिड में इसका मेजरमेंट होता है। Next high jump, pole vault, ये सारे फील्ड इवेंट के अंदर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, इसमें मैंने मेंशन नहीं किया है, वो है लॉन्ग जंप। लॉन्ग जंप का मेजरमेंट कितना होता है? Nine into two point seven five से लेके थ्री मीटर इसके मिड में इसका मेजरमेंट होता है। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। ओनली मेजरमेंट पूछता है कि ट्रिपल जंप का मेजरमेंट कितना होता है, लॉन्ग जंप का मेजरमेंट कितना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्रो इवेंट्स। अब हम डिस्कस करेंगे थ्रो इवेंट्स। थ्रो इवेंट्स का मतलब होता है जो फेंकने वाले इवेंट्स हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे शॉट पट। शॉट पट क्या होता है? एक गोला होता है लोहे का, उसका वेट कितना होता है? आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि शॉर्ट पट जो होता है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं गोला फेंक, उसका वेट कितना होता है? Seven point two six zero K G, ये इसका वेट होता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। एक और क्वेश्चन बनता है बहुत इजी, शॉर्ट पट जो होता है उसका सेक्टर, उसका जो थ्रोइंग सेक्टर जो हम फेंकते हैं उसका एंगल कितना होता है? Thirty four point nine two, ये इसका एंगल होता है। आपके एग्जाम में ये फिक्स क्वेश्चन आता रहता है। नेक्स्ट डिस्कस करने वाले हैं डिस्कस थ्रो। डिस्कस थ्रो क्या होता है? जिसको हम बोलते हैं चक्का फेंक, हिंदी में एक गोल चक्का होता है उसको हम फेंकते हैं। इसका वेट कितना होता है मेंस कैटेगरी के लिए? टू के जी, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, वो भी क्वेश्चन फिक्स है कि डिस्कस थ्रो जो होता है थ्रोइंग सेक्टर कितना होता है? मैंने आपको बताया thirty four point nine two, ये इसका सेक्टर जो एरिया होता है जिसको हम बोलते हैं, जहां से हम फेंकते हैं उसका जो एंगल बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है जेवलिन थ्रो। जेवलिन थ्रो का अर्थ क्या होता है? इसको हम बोलते हैं भाला फेंक। अब इससे क्वेश्चन बनता है कि जेवलिन थ्रो का वेट कितना होता है मेंस कैटेगरी के लिए? 800 ग्राम, ये मेंस कैटेगरी के लिए होता है। वीमेंस कैटेगरी के लिए अगर हम बात करते हैं तो 600 ग्राम होता है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में फिक्स हैं, चाहे वो बीपी का एग्जाम हो, चाहे BPEd का हो, चाहे MPEd का एग्जाम हो, चाहे TGT का एग्जाम हो, ये बेसिक क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आते रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं जेवलिन थ्रो का एंगल कितना होता है। जो सेक्टर, थ्रोइंग सेक्टर जिसको हम बोलते हैं, ये आपके एग्जाम में आता है 29, ये इसका एंगल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है हैमर थ्रो। हैमर थ्रो को हम किस नाम से जानते हैं? ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि हैमर थ्रो जो है एक ठोस धातु का बना हुआ गोला होता है, उसमें एक वायर लगा रहता है, उसको हम पकड़ते हैं और उसको हम सर्कल में घुमाते हैं, उसके बाद फेंक देते हैं। तो क्वेश्चन बनता है कि हैमर थ्रो का वेट कितना होता है? Seven point two six zero K G इसका वेट होता है। और हैमर थ्रो का थ्रोइंग सेक्टर एरिया कितना होता है, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, 34.92 ये इसका थ्रोइंग सेक्टर एरिया होता है। जितने भी मैंने क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करें, ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। तो जितने भी खिलाड़ी इस वीडियो को देख रहे हैं, एक एक क्वेश्चन को नोट डाउन करें और याद करें।